जय हिंद फ्रेंड्स, Siddhartha Bhaiya के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। यार मां को नहीं मारना चाहिए था, मां को नहीं मारना चाहिए था, बहन के साथ बदतमीजी नहीं करनी चाहिए थी। एमपी का, मध्य प्रदेश का ये जो कांड है, ये मतलब आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि किस तरीके के लोग हमारे भारत में रह रहे हैं। मैं आपको पूरी कहानी बताऊंगा, किस तरीके से एक बहन एक बेटी को बदतमीजी उसके साथ की गई, उसके बाद फिर उस पर दबाव लगाया गया, उसके बाद फिर मां के साथ बदतमीजी की गई, मां को मारा गया, इस बच्चे की हत्या कर दी। यार मासूम बच्चा जिसका नाम नितिन है, इस बच्चे की हत्या कर दी। बच्चा लड़की का भाई है। ये सब कौन, क्यों? क्योंकि ये दलित हैं, इनको जीने का अधिकार नहीं है, इनको सर ऊंचा करके चलना नहीं चाहिए समाज में। क्यों? क्या हमारा संविधान इनकी इन, इनकी प्रोटेक्शन नहीं करता? हम ये सारी चर्चा समझेंगे, बने रहिएगा। इससे पहले मैं आप सभी को अपना अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें याद दिलाना चाहिए। और हमारा सिर्फ जंग हमारी सिर्फ यहां तक रुकी नहीं है, ये प्रीलिम्स तक जंग रुकी नहीं है, हमारी जंग तब तक रुकी चलती रहेगी जब तक ऐसी घटनाएं बंद नहीं हो जाती। तो आपका दायित्व है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन सारी चीजों को खत्म करना है। आखिर खत्म नहीं कर सकते तो रोकिए। UPSC प्रीलिम्स की तैयारी में अगर आप कॉलेज से हैं, फुल टाइम तैयारी कर रहे हैं या जॉब के साथ तैयारी कर रहे हैं, तो फिर कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म है, उसको फिल करिए। मुझे पता है आपको मेंटरशिप की सख्त जरूरत है, मुझे पता है आप डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं। बहुत सारे बच्चों से मेरी बात होती है, मुझे पता है आपके अंदर क्या चल रहा है, सब कुछ है आपके पास, लेकिन एक राइट मेंटरशिप गाइडेंस नहीं है। मैं दूंगा आपको, लेकिन आपको मेंटरशिप के लिए फॉर्म भरना पड़ेगा नीचे। अभी फॉर्म भरिए और जिक्र करते हैं। और हमेशा से आपको चाहिए था ना प्रीलिम्स मेंस वाला बैच, हमेशा से आपको चाहिए था कि जिसमें आंसर राइटिंग हो और नोट्स भी मिले, किताबें प्रिंटेड बुक्स भी मिले, आपके घर तक पहुंचे। यही है वो बैच। जय हिंद नाम का कोड यूज करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, और आ जाइए रणभूमि में। और UPSC 360 गोल्ड वीक चल रहा है, जहां पर यह है महासमागम। ये क्या है महासमागम, ये सारी चीजें हम समझेंगे, लेकिन सबसे पहले इस कहानी के ऊपर चलते हैं। ये कहानी है क्या? दलित युवक को पीट कर हत्या कर दी गई, मां को मारा, कपड़े उतारे। क्या है पूरा मामला? यह मामला दोस्तों एमपी का है, मध्य प्रदेश के सागर का है। हुआ क्या था, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। हुआ यह था कि 2019 में 2019 में एक दलित लड़की रात में शौच करने जाती है। उसके साथ कुछ ठाकुर समाज के लड़के, उच्च जाति के लड़के, सो कॉल्ड, वो लोग बदतमीजी करते हैं, वो लोग उसके साथ बदसलूकी करते हैं। लड़की सहमी डरी सी वापस घर आती है, मां को बताती है, भाई को बताती है।
उनकी जो डिग्निटी है लड़की की, एक औरत होने की डिग्निटी, जो मर्यादा है, वो टूट जाती है, लड़की शर्मसार हो जाती है। लड़की कंप्लेन करती है, पुलिस वालों को कंप्लेन करती है। ये मामला 2019 का है। इसमें कुछ एक्यूज्ड भी हुए और कुछ पर कार्रवाई भी चली, लेकिन मामला जो है वो धीरे-धीरे दबता चला गया। क्यों? क्योंकि जो आरोपी थे ना, जिनका नाम कुछ विशाल ठाकुर है, कोमल ठाकुर है और न जाने कोई और ठाकुर हैं और उनके साथ और भी लोग हैं, ये लोग जो हैं वो लड़की यानी कि जो पीड़ित है, विक्टिम है, उसके फैमिली पर दबाव बना रहे थे। उसके फैमिली पर दबाव बनाना शुरू किए कि तुम अपना ये जो ये जो अपना केस ले रखा है इसको वाफी ले लो, माफी हम तुमसे यहां मांग लेते हैं, केस वेस वाफी ले लो, ठीक है भाई। जो लड़की की मां थी उन्होंने कहा कि ऐसा है सर कि आप जो भी है हम कोर्ट में डिसाइड कर लेंगे, हमने तो कर दिया, हमारी लड़की को बहुत ठेस पहुंची है, अब जो भी है कोर्ट में डिसाइड होगा। ये मामला चलता आया। मामला तब जाकर तूल पकड़ा जब इसी साल अप्रैल में ये कांड हुआ। ये कांड अब क्या हुआ कि मामला पहुंच गया कोर्ट में। कोर्ट में इनकी पेशी थी, पेशी थी और हुआ ये कि जो लड़की है, लड़की ने लड़की को धमकी मिलती गई। धमकी ये मिली कि भाई लड़का जो आरोपी, ये लोग आरोप जिन पे लगा था, उन्होंने कहा था कि तुम लोग अगर मामला तुम वापस नहीं लोगी ना तो तुमके तुम्हारे ऊपर 376 कर देंगे। समझते हो 376 मतलब रेप, तुम्हारे साथ रेप कर देंगे अगर ये मामला पीछे नहीं ली तो। लड़की ने कहा कि हम क्यों ले मामला पीछे, हमारे शरीर के साथ आपने बदतमीजी की है, हमारी आत्मा के साथ बदतमीजी की है, हम मामला पीछे क्यों लें, सजा आपको मिलनी चाहिए और आप जाइए। बड़े ही बहादुर किस्म के यह परिवार था, अहिरवार परिवार था, दलित समाज से था। लेकिन कहां दलितों की चल रही है, लोग समझते हैं ये ऐसे लोग जो हैं जो अभी इन पे अत्याचार कर रहे हैं, उनको समझते हैं कि भाई दलितों को तो जीना ही नहीं चाहिए। लेकिन ऊपर वाला सब देख रहा है। अब हुआ यूं कि अभी क्या हुआ है, इस पूरे के पूरे केस में क्या हुआ है कि ये जो लड़की है, आप देख सकते हैं इस इमेज में, ये लड़की, हुआ ये जितने भी आरोपी थे ये लोग क्या किए, लड़की के घर पे गए, उसकी मां वहां पे थी। मां से कहा कि अगर आपने केस वापस नहीं लिया तो जहां पर भी आपके परिवार के लोग होंगे हम सब तोड़ ताड़ देंगे, सबको खत्म कर देंगे, हमें डर नहीं किसी चीज का। इस तरीके की धमकी दी है। तब तक क्या हुआ, ये लोग वापस गए। जैसे ही ये वापस जा रहे थे, उधर से लड़की का छोटा भाई नितिन, वो बस स्टैंड के पास में सब्जी की दुकान थी, वहां से सब्जी बेचारा खरीद कर ले आ रहा था। रास्ते में ये तीनों उनसे मिल गए और नितिन को इतना मारा, इतना मारा, इतना मारा कि वो अधमरा हालत में हो गया। ये खबर सुनते ही नितिन की मां दौड़ी चली आई।
उस जगह पे जहां पे नितिन को मार रहा था। नितिन की मां वहां पहुंची तो नितिन की मां को बहुत मारा, मुंह पे मारा, पेट पे मारा, सर पे मारा और निर्वस्त्र कर दिया। औरत की मान मर्यादा इज्जत का कुछ नहीं ध्यान रखा। सत्तर से अस्सी लोग मौजूद थे, उनके सामने उसकी मां को निर्वस्त्र किया। ये घटियापना, ये बदतमीजी कैसे कोई बर्दाश्त कर सकेगा। उसके बाद लड़की ने भी वहां गया, लड़की भी गई वहां पर उस स्पॉट पर बचाने की कोशिश की, लेकिन इन आदमखोरों ने, इन इन हैवानों ने लड़की का पीछा किया। लड़की का पीछा इतना किया, लेकिन लड़की बहादुरी की वजह से और निडर संकोच जाकर गांव में किसी जगह पर छुप गई। लड़की को ढूंढ नहीं पाए ये लोग। लड़की ने डायरेक्टली सारी की सारी चीजें एक्सपोज की आज तक पे। लड़की ने आज तक पे निडर होकर सारी बातें बता दी और लड़का जो है वो अब गुजर चुका है। लड़का ऑन द स्पॉट उसको पहले जिला अस्पताल लेके गया, सरकार, सरकारी अस्पताल लेके गया गया, लड़का अब मर चुका है। लड़के की जो माँ है, यानी कि इस बेटी की जो माँ है, उनको ऑलरेडी टीबी था, उनको ऑलरेडी काफी सारी बीमारियां थी, एजिड थी, वो अभी हॉस्पिटल से उठ नहीं पाई हैं, उनको बहुत चोट लगी, उनको ये भी नहीं पता है कि उनका बेटा गुजर चुका है। ये सोचिए किस तरीके की सिचुएशन है। और इस सिचुएशन में अब क्या हो रहा है, अब सरकार से एक मांग की रही है, की जा रही है इनकी फैमिली द्वारा कि जितने भी आरोपी हैं, जिन लोगों ने इन दलित पीड़ितों के साथ ऐसा किया है, उनके घर पे बुलडोजर चलना चाहिए। अब जैसे ये किस्सा हुआ, हर तरफ जो है वो मतलब जंगल में से आग फैलती है ना, वैसे फैल गई कि ये पिछले दो महीने में, पिछले एक महीने में दलितों के साथ हो रहा मध्य प्रदेश में जो जो अत्याचार है वो सामने आ रहा है। आपने अभी आपने देखा होगा किस आदिवासी के ऊपर मूत्र विसर्जन कर दिया था, पेशाब कर दिया गया था, और किस तरह से हमारे शिवराज सिंह चौहान जो मामा जी हैं, उन्होंने फिर उस दलित का पैर छुआ। सेम यही केस इधर भी हो रहा है, दलित को इंसान समझा ही नहीं जा रहा है। ये पूरा का पूरा केस हुआ और फिलहाल जो है इन लोग आरोपी जो हैं वो लगभग मेरे ख्याल से आठ आरोपी गिरफ्तार हुए हैं। इन पर सजा तीन सौ दो, तीन सौ सात और एससी एसटी एक्ट लगाया गया है। अहिरवार फैमिली के थे। साथ ही में एमपी, ये जो अपने मल्लिकार्जुन खारगे जो हैं, कांग्रेस के पार्टी प्रेसिडेंट जो हैं, इन्होंने आरोप लगाया है बीजेपी गवर्नमेंट पे। मायावती जी ने आरोप लगाया है बीजेपी गवर्नमेंट पे, कहा है कि भाई संत रविदास जी के जो इतने शिष्य हैं, संत रविदास जी जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा उनकी पूजा अर्चना किया करते हैं, जिक्र करते हैं, कैसे संत रविदास जी के भक्तों के साथ ऐसा हो रहा है, उनके शिष्यों के साथ ऐसा हो रहा है।
सेम अब हो क्या रहा है, अब देखिए, अब आगे चलते हैं। ये तो हमारा न्यूज है, समझ में आपको आ गया है। अब बात यहाँ संत रविदास की हुई है तो हम संत रविदास को भी जान लेते हैं। भाई भक्ति मूवमेंट के बड़े इंपॉर्टेंट सूफी सेंट रहे हैं, क्योंकि 9 फरवरी को मनाया जाता है संत रविदास दिवस, और ये लगभग माघ पूर्णिमा के टाइम पे जब फुल मून होता है, मून से याद आया चंद्रयान जिंदाबाद, और माघ उस टाइम पे हिंदू लूनार कैलेंडर के हिसाब से माघ पूर्णिमा को मनाया जाता है। चौदहवीं शताब्दी के रिफॉर्मर रहे हैं ये। भक्ति मूवमेंट जो हमारे नॉर्थ इंडिया में चालू हुआ था, वो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़े स्रोत थे उसके। गुरु रविदास इनका पूरा नाम। कहा जाता है कि ये बनारस में पैदा हुए थे एक कॉबलर की फैमिली में जो कि जूते बनाती थी। यही एक दलित परिवार से थे। इन्होंने अपने प्रोमिनेंस को तब गेन किया जब इन्होंने कहा कि एक ही खुदा है, एक ही भगवान है, और अनबायस्ड रिलीजियस पोयम लिखने लगे। ठीक है, किसी धर्म विशेष पे पोयम नहीं लिखी, अनबायस्ड होकर लिखते रहे पोयम। और इनके जो इन्होंने अपनी पूरी लाइफ में डेडिकेट किया है अबॉलिशन सिस्टम, कास्ट सिस्टम, क्योंकि ये खुद दलित समाज से, खुद ऐसे समाज से आते थे, उस समाज में कहां पर बहिष्कार किया जाता था ऐसे लोगों को। कास्ट सिस्टम को अबॉलिश करते थे और ओपनली डिस्पाइज करते थे नोशन ऑफ ब्राह्मण सोसाइटी कि ब्राह्मण जो कल्चर है, ब्राह्मण जो टॉप पिरामिड के टॉप पर बैठा है, उसको ये नहीं मानते थे, क्योंकि ये एक खुदा को मानते थे और ये धर्म पे भी यकीन नहीं रखते थे। कास्ट सिस्टम को आ, ये अबॉलिश करते थे। ठीक है, इन्होंने कई सारे डिवोशनल सॉन्ग्स भी लिखे हैं भक्ति मूवमेंट पर, और साथ ही साथ इनकी लगभग इकतालीस पोयम जो है वो गुरु ग्रंथ साहिब में इंक्लूड की गई है in the form of religious text. आपको पता है ना, भक्ति मूवमेंट जो हमारा तमिलनाडु और चेन्नई में शुरू हुआ था सात से आठ सेंचुरी के बीच में, उसकी बात हो रही है। ठीक है, रही बात दलित के एट्रोसिटीज की, तो एनसीआरबी की रिपोर्ट के हिसाब से ये सामने आता है। अब देखिए, आपका आंकड़ा देखिए कि मध्य प्रदेश में लगभग ये जो नंबर जो है मध्य प्रदेश में काफी ऊंचा है। अब मैं पूरा पढ़ के आपको बताता हूं। रिपोर्ट ये रिवील करती है कि क्राइम अगेंस्ट शेड्यूल कास्ट वो इंक्रीज हो चुका है उत्तर प्रदेश में बाय 1.2 परसेंट। ठीक है, highest number of cases of atrocities for scheduled caste accounting for 25.82% in Rajasthan, 17.5% in Madhya Pradesh with 14.1 during इतना। सबसे ज्यादा जो उछाल आया है शेड्यूल ट्राइब यानी कि दलितों के केस में, वो है हमारा शेड्यूल ट्राइब के केस में वो मध्य प्रदेश से आया है। लगभग 6.4 प्रतिशत का उछाल आया है वहां पर दलितों के केस में। और टोटल जो केसेस हुए हैं मध्य प्रदेश में वो लगभग 29.8, फॉलोड बाय राजस्थान 24 और उड़ीसा में 7.6। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये एनसीआरबी का डेटा बोल रहा है। और इस डेटा में ये भी है कि दलितों में सबसे ज्यादा जो अत्याचार हुआ है वो महिलाओं के अगेंस्ट में हुआ है। Crime against women, sexual crime against women, sexual violation crime against women in यहां पे, ठीक है। अब अगर हम संविधान की बात करें, दलितों को, शेड्यूल कास्ट को आ, हमारा संविधान ने उनको बहुत सारी इम्यूनिटी दी है, बहुत सारे ऐसे शस्त्र दिए हैं, अस्त्र दिए हैं कि अगर उनके साथ कुछ ऐसे किस्से होते हैं, कांड होते हैं, गलत हरकत होती है, तो इन सारी इम्यूनिटीज का, शस्त्रों का फायदा उठाएं और न्याय लें, ठीक है। उनमें से क्या क्या है, बहुत सारी चीजें जो आपको पता ही होगा, जैसे आर्टिकल 17 बात करता है अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, आर्टिकल 46 बात करता है राज्य को शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब ताकि वो प्रोटेक्ट करें और इकोनॉमिकल सिचुएशन में, यानी कि to promote special care for educational and economic interest, जो कि वीकर सेक्शन है, ठीक है। आर्टिकल 335 ये बात करता है शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट के क्लेम्स पे, ठीक है, maintenance of efficiency of administration. Article 15 का 4 बात करता है special provision for their advancement. Article 16 का 4 बात करता है reservation in matters of appointment, ठीक है, रिजर्वेशन की बात करता है। आर्टिकल 348 बात करता है national commission for schedule caste and schedule tribe. वैसे ही 330 article, 332 article, part 9 of the Indian constitution related to panchayati and part A of the constitution related to municipality provides reservation for scheduled caste and scheduled tribe. So हमारे संविधान ने ढेर सारी इम्यूनिटी दी गई है, लेकिन कुछ ऐसे बुर्बक लोग होते हैं, कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको संविधान और विधान की पड़ी नहीं होती है, वो सिर्फ अपने शारीरिक सुख की पड़ी होती है, वो सिर्फ अपने इंद्रियों को सुख करने के पीछे, खुश करने के पीछे प्लेजर में डूबे हुए हैं। लेकिन ऐसे ही लोग तो अत्याचार बनते हैं, ऐसे ही लोग तो फिर इनके कड़ी कार्रवाई होती है। उम्मीद करता हूं चीजें आपको समझ में आई होंगी। आपको क्या लगता है, आप अपना विचार कमेंट करके बताइएगा और कमेंट सेक्शन में वो फॉर्म है उसको जरूर फिल करिएगा, क्योंकि सिविल सर्विसेज की तैयारी की नींव यही है मेंटोरशिप की। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।